हेलो फ्रेंड्स, श्री गणेश भोग में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर पनीर की सब्ज़ी। मटर पनीर की सब्ज़ी सभी को बहुत पसंद आती है और आज हम इजी तरीके से मटर पनीर की सब्ज़ी बनाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं मटर पनीर की सब्ज़ी बनाना। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल गरम करेंगे और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और इसमें हमने डाला है तीन हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ, एक टेबलस्पून हमने इसमें बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ डाल दी है। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम अच्छे से मिला लेंगे और इसमें हम डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर को भी हम अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे 10 से 12 काजू और इसमें हमने डाला है एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। एक चौथाई कप जितना हमने इसमें दूध वाली मलाई डाली है। आप दूध की मलाई की जगह फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो। तो हमने इसे अच्छे से मिला लिया है और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। तो मैंने यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, नमक एक चौथाई चम्मच और इसे हम फिर से अच्छे से मिला लेंगे। तो मैं इसकी ग्रेवी बनाने वाली हूँ और इसकी ग्रेवी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो हमने इसे अच्छे से मिला लिया है और अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। तो मैंने इसमें आधा कप पानी डाला है और इसे मिला के हम लगभग चार से पाँच मिनट तक मीडियम आंच पे पकने देंगे। तो मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा के रख रही हूँ। लगभग पाँच मिनट हो चुकी है और हमारी जो सब्जियाँ हैं, टमाटर प्याज है, वो काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है और गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो हमारी सब्ज़ी का जो ग्रेवी वाला मिश्रण है वो ठंडा हो चुका है और अब हम इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे और इसका हमें पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए हमने इस तरह से इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया है, ये देखिए। और अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में एक चौथाई कप तेल गरम कर लिया है। तेल गरम हो चुका है और इसमें हमने डाला है आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से चटक गया है और इसमें हमने डाला है दो चुटकी जितनी हींग, तीन सूखी लाल मिर्च, तीन हमने इसमें तेज़पत्ता डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ।
लहसुन का कलर है वो चेंज हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए प्याज का कलर है वो सुनहरा हो गया है और अब हम इसमें टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच हमने इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच हमने इसमें डाला है धनिया पाउडर और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो लगभग हम इसे पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे ताकि इसका तेल जो है वो ऊपर आ जाएगा और अच्छे से ग्रेवी है वो पक जाएगी। तो ये देखिए हमारी जो सब्ज़ी की ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छी बनी है और तेल है वो ऊपर आ गया है। तो हमारी ग्रेवी अच्छे से पक गई है और अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो मैंने यहाँ पे एक चौथाई चम्मच से भी कम इसमें गरम मसाला डाला है और गरम मसाले को हम अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे मटर। तो मैंने आधा कप मटर को उबाल के रखा है, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। तो मैंने आधा कप मटर इसमें डाल दिए हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ 300 ग्राम पनीर। पनीर को मैंने काट के रखा है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो अब हम चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पर इसे फिर से पकने देंगे और अब हम इसे ढक्कन लगा के रख देंगे ताकि मटर पनीर ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए लगभग मैंने पाँच मिनट तक इसे पकाया है और आप देख सकते हो हमारी जो मटर पनीर की सब्ज़ी है वो बहुत ही अच्छी बनी है। और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और धनिया को भी हम अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी तैयार है। तो आप इसे नान के साथ, चपाती के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, मेरी मटर पनीर की सब्ज़ी आप सभी को कैसी लगी मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। मेरे अगले वीडियो की जानकारी आपको मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।